गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope you all are good at home. So हमारा क्लास फिफ्थ का फर्स्ट यूनिट के पहले हमने थोड़ी एक्टिविटीज़ देखी थी। देन जो हमारा फर्स्ट यूनिट है वो विल डू दिस के बारे में हमने जाना था। एक छोटी सी स्टोरी थी चिंटू और उसकी सिस्टर मीना के बारे में, वो छोटी सी स्टोरी देखी थी। देन जो उसके बाद हमने जो हमारी नैतिक फ़र्ज़ है उसके बारे में देखा था कि हमको जो गार्बेज है वो डस्टबिन में डालना चाहिए और हम जब भी भोजन करें तब हमको हमारे हाथ सोप से हैंड वॉश करना चाहिए और टॉयलेट जाने के बाद भी हमको हमारे हैंड हैंड वॉश करने चाहिए। देन हमारा जो ख़राब पानी है घर का वो सब हम गटर में डालते हैं। ये सब हमारी जो नैतिक फ़र्ज़ है उनके बारे में हमने इस यूनिट में जाना था। और जो हमारी पब्लिक प्रॉपर्टीज़ है जैसे स्कूल, जो प्राइमरी स्कूल होती है, जैसे ये छोटी प्राइमरी स्कूल, फिर जो हमारे बस स्टेशन, लाइब्रेरी, जो टेंपल, ये सब हमारे जो प्राइमरी सॉरी प्रॉपर्टीज़ है उसके बारे में हमने जाना था, गार्डन वगैरह के बारे में। देन उसके बाद हमको ये फ़ोटो देख के यहाँ पे इनके क्वेश्चन के आंसर देने थे, ये भी हमने देखे थे। मैंने आपको पहले स्टोरी समझाई, देन एक एक क्वेश्चन का आंसर भी आपको मैंने समझाया था। देन इसी तरह अब हम आज का हमारा आगे का पढ़ने का है। जैसे हमने यहाँ पे कैसे मैंने आपको स्टोरी बता के फिर क्वेश्चन के आंसर समझाए थे, वैसे ही आज मैं आपको पहले ये स्टोरी समझाऊंगा, देन फिर मैं आपको यहाँ पे जो one two three four five question है उनके आंसर के बारे में समझाऊंगा। तो <clears throat> आज का जो हमारा है फर्स्ट टॉपिक है plant of Amit and Rahul. मतलब अमित एंड राहुल का प्लांट्स, मतलब वो गार्डन में गए थे और ये सब स्टोरी है। मतलब इनका कहने का मतलब ये है कि जो हमारी जो नैतिक फ़र्ज है उसके रिलेटिव एक एक टॉपिक हमको दिया है इन लोगों ने स्टडी में हमको। तो मैं आपको स्टोरी समझाता हूँ। यहाँ पे आप फर्स्ट पिक्चर देख रहे हैं, अमित एंड राहुल नाम के दोस्त हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे अमित अमित है और राहुल है। जो राहुल है वो बेंच के पीछे आगे खड़ा है, देन जो अमित है उसके पीछे एक प्लांट है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक पौधा है जिसके आगे अमित खड़ा है। देन यहाँ पे आप सेकंड पिक्चर देख रहे हैं तो जो अमित <clears throat> राहुल है वो गिर गया है। वो यहाँ पे एक प्लांट मैंने बताया उस पर वो गिर गया। मतलब ये लोग गार्डन में दो दोस्त हैं हमारी तरह, जब आप भी कहीं गार्डन जाते हो तो आप जैसे कैसे खेलते हो वैसे ये दोनों दोस्त खेल रहे थे गार्डन में। तो अचानक ही जो राहुल है वो गिर गया प्लांट के ऊपर। आप देख सकते हैं उसको थोड़े ब्लड भी निकला है तो हाथ में लगा है वो, आप ड्रॉप देख सकते हैं। देन फर्स्ट और सेकंड पिक्चर आप समझ गए। देन थर्ड पिक्चर है, यहाँ पे राहुल है। <coughs> राहुल जो पिक्चर में हमें दिखाया गया है, वो जिस प्लांट पे गिर गया था वो प्लांट टूट गया। आप देख सकते हैं प्लांट यहाँ पे टूटा हुआ है थर्ड पिक्चर में। Then उसने देखा कि नहीं ये प्लांट गिर गया है, मैं गिर गया था इसके ऊपर, इसलिए ये टूट गया है, सॉरी गिरा नहीं है, प्लांट टूट गया है। सो उसको अब वो ठीक करेंगे, ऐसा वो सोच रहा है थर्ड पिक्चर में। Then fourth picture में आप देख रहे हैं कि ये जो Rahul एंड उसका फ्रेंड अमित है, वे दोनों जो ये Garden में थे, खेल रहे थे, अचानक ही जो गिर गया और प्लांट टूट गया। टूटा नहीं बट थोड़ा निकल गया होगा शायद, वो ये लोग अब ठीक कर रहे हैं, उसको अब बिल्ड कर रहे हैं, उसको पानी और रेती सॉइल कर रहे हैं, सो that उन्होंने फिर से वो जो प्लांट है उसको परफेक्ट कर लिया। सो, हमको इन्होंने एक स्टोरी बताई है जो दो दोस्त हैं उनके बारे में, जो Garden में खेल रहे थे, एक दोस्त गिर गया और प्लांट टूट गया, then दोनों ने उस प्लांट को फिर से बिल्डअप कर लिया। तो आपको स्टोरी समझ में आ गई। अब हमको स्टोरी रिलेटिव क्वेश्चन है, what do you see in the first picture. So अब हमको इन्होंने पूछा है कि आपने फर्स्ट पिक्चर में क्या देखा। तो मैंने आपको पहले ही बताया कि अमित एंड Rahul जो हैं वो Garden पार्क में खेल रहे हैं। आपने देख रहे, आप देख रहे हैं कि जो बेंच है, बेंच के आगे Rahul खड़ा है, then यहाँ पे प्लांट के आगे <coughs> प्लांट के आगे अमित है। मतलब ऐसा भी बोल सकते हैं कि जो Rahul के पीछे बेंच है, then Amit के पीछे प्लांट है। ये दोनों एक Garden में थे, Garden या पार्क हम जो भी बोले, उसमें ये दोनों दोस्त खेल रहे थे। और जो आप देख सकते हैं पूरा Garden है, आसपास हरियाली है, छोटे छोटे स्मॉल बिग ट्रीज हैं, प्लांट्स हैं, आप देख सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर ये है। Then second है, what is Amit doing, मतलब अमित क्या कर रहा है। तो हमने यहाँ पे देखा ये जो है अमित है, ये जो ब्लू डार्क कलर का जिसने शर्ट पहना है वो अमित है। मतलब अब अमित क्या कर रहा है, तो सेकंड पिक्चर में अमित है वो जो उसका दोस्त Rahul गिर गया है उसको उठाने में हेल्प कर रहा है, जो प्लांट के ऊपर वो गिर गया था उसको उठाने में हेल्प कर रहा है। Then fourth picture में हम देख सकते हैं ये वन टू थ्री और फोर्थ में ये दोनों जो Rahul जिस प्लांट पे गिर गया था वो प्लांट टूट गया तो उसको बिल्डअप कर रहे हैं। तो फोर्थ पिक्चर में ये आ रहा, मतलब इस क्वेश्चन का आंसर है फर्स्ट सेकंड पिक्चर में अमित Rahul की हेल्प कर रहा है उसको उठाने में, वो जो गिर गया था। Then fourth picture में जो इन्होंने सॉरी जो Rahul जिस पेड़ प्लांट पे गिरा था वो प्लांट टूट गया था उसको बिल्डअप कर रहे हैं। सेकंड और फोर्थ पिक्चर का हमको यहाँ पे बताया। अब हम थर्ड में थर्ड क्वेश्चन पे जाते हैं। What did what did Rahul do after the plant है हैड बीन अप्रोटेड, मतलब कि जो Rahul यहाँ पे प्लांट वो खेल रहे थे, जो Rahul उस प्लांट पर गिरा तो प्लांट टूट गया, तो उसने जो टूटा हुआ प्लांट है उसको देख के उसने क्या किया, मतलब उसने तो तोड़ तो डाला, अब उसको लगा कि अब मैं क्या करूं। इनका कहने का मतलब है कि वो जो Rahul है उसने जो प्लांट तोड़ा उसको अब वो क्या करेगा। What did Rahul do after the plant had been uprooted, मतलब कि Rahul ने जो पेड़ तोड़ा उसको अब वो क्या करेगा। तो हम थर्ड पिक्चर में देख रहे हैं कि थर्ड पिक्चर में जो Rahul को <clears throat> Rahul plant को देख रहा है, जो Rahul ने जो पेड़ प्लांट तोड़ा था वो टूट गया था, अब उसको वो देख रहा है। Then हम फोर्थ पिक्चर में आते हैं, तो इसने पहले देखा कि हाँ मेरी वजह से प्लांट टूट गया है, तो अब मेरी ये जवाबदारी है, मेरी ये ड्यूटी है कि नहीं प्लांट हमारी प्रॉपर्टीज़ है, ड्यूटीज़ है हमारी, उसको उस प्रॉपर्टीज़ को बिल्ड करना, उसका मेंटेनेंस करना। तो वो अब फोर्थ पिक्चर में हम देख रहे हैं उसके दोस्त की मदद से उसको बिल्डअप कर रहा है। तो हमको इन्होंने ये स्टोरी बताई है कि ये जो स्टोरी है हमको हमारे जो आसपास Garden होते हैं, जो भी हमारी प्रॉपर्टीज़ हैं, उनकी हमें देखभाल करनी चाहिए। तो थर्ड का आपको आंसर मिल गया। Rahul ने थर्ड और फोर्थ पिक्चर में जो किया वर्क वो हमें वहाँ पे लिखने हैं। What should Rahul actually do? So <coughs> sorry, तो Rahul को हकीकत में मतलब उसकी फर्ज क्या है, उसको हकीकत, हकीकत में क्या करना चाहिए, <clears throat> ये हमको बताया गया है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल चिल्ड्रंस, आपको पता है जो हमारे आसपास Garden होते हैं, हमको नहीं खेलना तो चाहिए वहाँ पे, हम सभी, आप सब स्टूडेंट्स हैं तो आपको वहाँ पे खेलना चाहिए, बट हमको मैनर्स के साथ खेलना चाहिए। वहाँ पे जो प्लांट्स फ्लावर्स होते हैं उनको कोई भी तकलीफ ना होनी हो, होनी चाहिए। इस तरह हमको वहाँ पे जो हमारा जो ये Garden होता है वहाँ पे हमें ऐसे खेलना चाहिए। हमको कोई जो पेड़ पौधे होते हैं, जैसे ये इन्होंने, अ, जो पेड़ पौधा तोड़ डाला, ऐसे हमको तोड़ना नहीं चाहिए। इस सब जवाबदारी को Rahul को समझना चाहिए। सो हमको Rahul को ये समझाना चाहिए, मतलब Rahul को ऐसा करना चाहिए कि उसको मैनर्स के साथ Garden में खेलना चाहिए और कोई भी फ्लावर्स या ट्री का कोई भी ऐसा नुकसान डैमेज नहीं करना चाहिए। Because जो हमारे गार्डन्स होते हैं इस पब्लिक प्रॉपर्टीज़, मैंने आपको पहले ही बताया था जूम मीटिंग में, जो Garden वगैरह होते हैं वो हमारी पब्लिक प्रॉपर्टी है, उसको हमें हार्मफुल हार्म नहीं करना चाहिए। तो फोर्थ क्वेश्चन का आंसर मैंने समझाया। <coughs> Then fifth है, what do you do to look after the garden. So इन्होंने आपको क्वेश्चन किया है चिल्ड्रंस, फिफ्थ के चिल्ड्रंस आप सबको इन्होंने क्वेश्चन किया है कि सॉरी फिफ्थ क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया कि इन्होंने आपसे पूछा है कि अगर आप जो Garden देखते हैं आपके घर के आसपास या कहीं पे भी Garden हम देखते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, मतलब आप क्या करेंगे, जो Garden देखेंगे तो आप क्या करेंगे। तो हम उसको जो Garden होते हैं उनके प्लांट्स को हम रेगुलर वाटर देंगे, हम जो हमारा Garden होता है उसको हम रेगुलर क्लीन रखेंगे, वहाँ पे जो डस्टबिन होती है वहीं पे हम जो गार्बेज या कोई छोटे मोटे पैकेट के कचरे होते हैं उसी में ही डालेंगे। सो हम वहाँ से कोई ऐसी कचरा नहीं करेंगे। हम वहाँ पे जो, जो प्लांट्स या कोई भी ऐसी छोटे मोटे प्लांट्स होते हैं उनको हम कभी डैमेज नहीं करेंगे। और अगर हम वहाँ पे खेलेंगे चिल्ड्रंस, अगर आप वहाँ पे खेलेंगे तो मैनर्स के साथ खेलेंगे। सो आपका फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर ये। सो चिल्ड्रंस, आपको मैं Homework लास्ट में दूंगा। इन फाइव क्वेश्चन में से टू या थ्री से क्वेश्चन आपको लिखने होंगे। वो क्वेश्चन कौन से होंगे वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। तो ये पिक्चर आपको पूरी समझ में आ गई। यहाँ पे स्टोरी दी गई हुई थी, स्टोरी में से हमने क्वेश्चन के आंसर भी देखे। Then अब हमको ला वैसे ही थर्ड है, सेकंड है हमारी स्टोरी वाली, स्टोरी वाला topic, topic sorry. So first picture देख लीजिए आप, then second picture आप देख लीजिए। यहाँ पे थोड़ा ट्विस्ट है, हमको यहाँ पे दो फोटो दी गई हुई है, दो स्टोरी दी गई हुई है। सो आपने फ़ोटो देख ली होगी, थोड़ा आपको अंडरस्टैंड भी हुआ होगा कि ये फ़ोटो स्टोरी हमें क्या कहना चाहती है। सो, जो फर्स्ट पिक्चर है हमारी, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये एक टेरेस है जहाँ पे बारिश हो रही है। अभी भी हमारी बारिश का मौसम है तो बारिश हो रही है इस घर के आसपास। टेरेस पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो टेरेस पे वाटर आता है तो इन्होंने वाटर का, जिसे हम वाटर हार्वेस्टिंग कहते हैं, वाटर हार्वेस्टिंग मतलब पानी का संग्रह करना। आपने कहीं ना कहीं आपके घर पे भी में भी होगा या फिर आपके घर पे भी होगा या फिर आपके रिलेटिव में, आपके नेबर या आपके कहीं भी गांव या सोसाइटी में कहीं भी आपने ऐसा कोई घर देखा होगा जिनके जो टेरेस होती है, जो छत होती है, उस बारिश का पानी उसमें आता है, then उससे कलेक्ट करते हैं वो उनके घर के नीचे यहाँ पे कोई कुआं वैसा कुछ जो उनका संग्रह करने का जो होता है वहाँ पे ये संग्रह करते हैं। ये बहुत ही अच्छी बात है, जिसकी वजह से यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इन्होंने यहाँ पे इस कुएं में जो वाटर संचय किया है रेन का, सो रेन का वाटर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस हैंडपंप से ये बॉय को हेल्प मिल रही है कि जो वाटर इन्होंने जो संचय किया था। आपको भी पता है कि हमारे देश में ही नहीं, हमारे वर्ल्ड में पानी की बहुत ही कमी है, हमको वाटर बचाना चाहिए, इसका एक हमको सीख मिलती है। सो दैट सेकंड पिक्चर में हमको इन्होंने ये सेकंड पार्ट में पिक्चर, फर्स्ट पिक्चर के सेकंड पार्ट में इन्होंने ये बताया कि यहाँ पे हमको वाटर संचय करते हैं ये लोग, वाटर मतलब वाटर हार्वेस्टिंग करते हैं, पानी का संग्रह करते हैं बारिश वाले, देन उसी पानी का यूज़ ये डेली बेस पे करते हैं। ये जो बच्चा है वो इसका यूज़ करता है, हैंडपम्प के मदद से वाटर निकालता है। देन सेकंड पिक्चर में आप देख रहे हैं यहाँ पे एक गांव है छोटा सा, वहाँ पे जो लेडीज़ हैं वो पानी लेने गए हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो नल है उसमें पानी निकल ही जा रहा है। इन्होंने बातों बातों में ये बंद करना इनको भूल गए, भूल गए हैं। सो दैट ये एक गुड हैबिट नहीं है, ये एक बैड हैबिट है। आपको भी पता है कि हमारे, मैंने आपको बताया पानी की बहुत ही तंगी है, तो इनको ये <clears throat> ऐसा नहीं करना चाहिए। आप देख सकते हैं यहाँ पे वाटर ये बात कर रहे हैं और वाटर यहाँ से निकल ही जा रहा है, पानी का ये बगाड़ कर रहे हैं। आपको भी पता है कि पानी का बगाड़ नहीं करना चाहिए। सो हमको सेकंड पिक्चर में ये समझाया गया है। देन इन्होंने यहाँ पे तो इन्होंने पूरा ही पानी का वेस्ट किया है, नल का बंद ही नहीं किया जो नल होता है वो। देन हम यहाँ पे सेकंड पिक्चर देखते हैं तो यहाँ पे भी ये जा रहे हैं दो लेडीज़ और जो नल है उसको पूरी तरह परफेक्ट बंद नहीं किया, उसमें से थोड़ा थोड़ा पानी जा रहा है। सो दैट हमको इन्होंने दो पिक्चर्स में यही समझाया है, वाटर का बगाड़ नहीं करना, water is our life, you know that. So हमको पानी का बचाव करना चाहिए, इसके बारे में ये स्टोरी समझाने में आई है। सो मैं आपको एक बार और समझा देता हूँ, जो पानी का इन्होंने हार्वेस्टिंग किया है उसी पानी का यूज़ ये जो बच्चा है वो हैंडपम्प की मदद से कर रहा है। देन सेकंड पिक्चर में ये लोग पानी का दुरुपयोग कर रहे हैं, मतलब पानी बंद ही नहीं, बातों बातों में ये भूल गए हैं, पानी बंद नहीं किया, सो दैट पानी वेस्ट हो रहा है। देन जो वाटर का इन्होंने नल होता है वो भी इन्होंने परफेक्ट बंद नहीं किया। So second picture is bad habit, you know that. So अब हमको यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए हैं, what do you observe in first picture. So <clears throat> मैंने आपको समझाया जो बारिश का पानी है वो हाउस की जो टेरेस है उसकी मदद से उसके आ रहा है और उसकी मदद से वो ये वाटर हार्वेस्टिंग कर रहे हैं, नीचे ले जा रहे हैं टेरेस से, उन्होंने ये किया है।
सो वही पानी ये जो बच्चा है वो हैंडपम्प की मदद से यूज़ कर रहा है। सेकंड फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर ये है। Then second, what do you observe in second picture? मैंने आपको बताया कि फर्स्ट पिक्चर में हमको इन्होंने बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ सिखाई है कि पानी का संग्रह कीजिए, हार्वेस्टिंग कीजिए। देन सेकंड पिक्चर में हम देख रहे हैं टू लेडी है जो जो बातों बातों में पानी का जो नल है वो बंद करना भूल गए, जिसकी वजह से वाटर जा रहा है, फ्लो फ्लोइंग हो रहा है, जिसकी वजह से पानी का दुरुपयोग हो रहा है। सो दैट सेकंड पिक्चर में हमको ये बताया है और ये दो लेडी जा रहे हैं फिर भी पानी का नल परफेक्ट बंद करके नहीं गए, इसलिए second picture bad habit. Then which things do you consider proper in both the pictures, why? So अब इन इन्होंने हमको क्वेश्चन किया है कि आप किस या आपने जो फर्स्ट एंड सेकंड पिक्चर देखी इनमें से आप किस पिक्चर के साथ सहमत हैं, मतलब आपको इनमें से कौन सी वस्तु अच्छी लगी एंड वाई। सो आंसर ये है कि हमारा जो ये जो हमारा पिक्चर से दो दो वो first picture and second picture, इसमें से जो फर्स्ट पिक्चर है आर गुड हैबिट, मतलब गुड है। जो सेकंड है उस <coughs> जो सेकंड है वो अच्छी पिक्चर नहीं है, उससे जो हमारी सोसाइटी पे खराब हैबिट हैबिट्स बिल्ड होंगे। सो दैट जो फर्स्ट पिक्चर है वो अच्छी है, और वो फर्स्ट पिक्चर क्यों अच्छी है वो हम बताएंगे। सो, जो फर्स्ट पिक्चर है हमारी उसमें हमको वाटर हार्वेस्टिंग के बारे में समझाया गया है कि हमको पानी को बचाना चाहिए। उन्होंने जो टेरेस पे जो बहुत ही एक अच्छी सुविधा प्रोवाइड की है, जो टेरेस का पानी जो बारिश का होता है पूरा नीचे जाके जो कुआं है उसमें वो हार्वेस्टिंग हो रहा है, मतलब वाटर हार्वेस्टिंग का ये एक पूरा हमको सिद्धांत समझाते हैं कि नहीं पानी को ऐसे हम बचाना चाहिए। जो पानी होता है बारिश का वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, और उसी पानी का यूज़ इन्होंने डेली बेस पे किया है। उसकी फ़ोटो आप देख सकते हैं, जो बच्चा है वो जो हैंडपम्प की मदद से वाटर ले जा रहा है। तो first picture is very good habit, then second is very bad habit. इससे सोसाइटी पे जो अच्छी हैबिट बिल्ड नहीं होगी, इसलिए second pictures not good habit. So second picture में हमें वाटर वेस्टेड वेस्ट के बारे में बताया गया। तो अब list down the activities where the water is saved and waste in your surroundings. So last question ये है कि आप ऐसी लिस्ट बनाइए, ऐसी एक्टिविटीज़ की लिस्ट बनाइए जैसे आपके घर के आसपास कई ऐसे लोग होंगे जो पानी का बचाव करते होंगे। मैंने आपको पहले ही बताया कि आपके रिलेटिव या आपकी सोसाइटी में कोई ना कोई वाटर संचय वाला जो सिद्धांत है उसके हाउस में वो होगा, उनके हाउस में वो होगा। देन जो आपके आसपास कई ऐसे भी लोग होंगे जो वाटर का यूज़ गलत तरह से कर रहे होंगे, जैसे सेकंड पिक्चर में हमको बताया गया है। तो आपको भी हमेशा स्टूडेंट्स याद रखना है कि water is our life. So हमको कभी भी वाटर का दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। जो आपको ये क्वेश्चन मैं दूँगा लास्ट में, जो मैंने पहले भी आपको बताया, इनमें से कोई टू से थ्री क्वेश्चन होंगे, then one से टू क्वेश्चन इसमें से होंगे। सो हमको सेकंड स्टोरी में यही समझाने में आया है कि पानी का इस्तेमाल जितना बने उतना कम करें एंड उसको वेस्ट न करें। सो मैं एक बात और भी आपको बता देता हूँ कि <clears throat> ये हमारी बुक में नहीं है, बट आपकी नॉलेज के लिए, <clears throat> जो वाटर होता है उसके बिना हम नहीं जी सकते। जो हमारा भोजन होता है उसके अगर हम भोजन थ्री से सॉरी फाइव से सिक्स दिन अगर खाएँगे नहीं तो हम जी जाएँगे, बट जो हमारा वाटर होता है वो हमको डेली चाहिए, इसलिए वाटर का हमको सोच समझ के यूज़ करना चाहिए। इसीलिए हम बहुत सारे ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं पानी बचाने की, save water then save life. जड़ हमको गुजराती अगर आपका सब्जेक्ट होगा तो उसमें हमको बताया जाता है जड़ ही जीवन है, माने पानी ही जीवन है। तो आपको ये सिखाने में आया है कि हमारे जो वाटर मिलता है उसको हमको वेस्ट नहीं करना चाहिए, उसको संभाल के, और जो हमारी एक बहुत ही नैतिक जवाबदारी है पानी को बचाने की, उसको हमें आगे बढ़ाना चाहिए। सो that आपने ये स्टोरी देखी Rahul अमित Garden वाली, then water के बारे में हमको समझाने में आया ये स्टोरी। सो, अब हमको ऑब्जर्वेशन दिया गया है कि आपको यहाँ से one two three four five six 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 और नाइन नाइन फोटो हैं जो हमारे environment पे अच्छी असर करती है। Then कुछ ऐसी भी फोटो हैं जो environment पे गलत असर करते हैं। <clears throat> सो आप थ्री सेकंड में ये फोटो देख लीजिए पूरी। यहाँ पे ऑब्जर्वेशन के बारे में बताया गया है, नाइन फोटो दी गई हुई है जो हमारे environment पे बहुत ही बुरी असर करते हैं, ऐसे फोटो इसमें बहुत ज़्यादा है। सो जो फर्स्ट फोटो है तो आप देख रहे हैं यहाँ पे एक मैन है वो ट्री कटिंग कर रहा है, जिसकी वजह से ये एक बैड हैबिट है, हमारे पर्यावरण को नुकसान करती है, हमारे पर्यावरण को हार्मफुल है, इससे हमारी पर्यावरण को कोई भी बेनिफिट नहीं होता। आपको भी पता है कि अगर हम ट्री काटेंगे तो बारिश नहीं होगी, then बारिश नहीं होगी तो बहुत ही हार्मफुल इफेक्ट हमारे पर्यावरण पे होगा। ये जो फर्स्ट फोटो है इसके हमारी पर्यावरण पे नेगेटिव इफेक्ट होता है। Then second photo है कि आप देख रहे हैं गाड़ी जा रही है, गाड़ी में से धुएँ जो स्मोक निकल रहे हैं, उसकी वजह से हमारे environment के बहुत ही हार्मफुल इफेक्ट है। फर्स्ट सेकंड दोनों ही हार्मफुल इफेक्ट है हमारे environment. जो सेकंड है थर्ड सॉरी थर्ड है वो बॉय जो पटाखे जला रहा है। जब भी दिवाली का त्यौहार होगा, आप भी बहुत सारे पटाखे जलाते हैं। नहीं, हमको जलाने चाहिए, गलत बात नहीं है, बट हम बहुत ज़्यादा ही पटाखे जलाते हैं, जिसकी वजह से जो हमारा नेचर है, environment है, उस पर बहुत ही हार्मफुल इफेक्ट होती है। जो first second and third photo is not good habit and not good activities for our our environment, so that इसलिए हमको गुड हैबिट्स बिल्ड करनी चाहिए। जो first second and third है फोटो है, इससे हमारी पर्यावरण को नुकसान होता है। Then अब जो फोर्थ पिक्चर है, जिसमें एक गर्ल है, जो गर्ल है वो सॉन्ग सुन रही है हेडफोन का यूज़ कर गई। ये एक अच्छी हैबिट है, हमको सॉन्ग सुनने चाहिए, अच्छे अच्छे जो सॉन्ग होते हैं वो सुनने चाहिए, बट वो कम लाउड करके सुनने चाहिए। अगर आप हेडफोन या ईयरफोन की मदद से सुनेंगे तो कोई भी पर्यावरण को इफ़ेक्ट नहीं होगा, आप पे होगा। अगर आप उसका हेडफोन का बहुत ही ज़्यादा यूज़ करेंगे तो आपके ईयर को उससे प्रॉब्लम होगी। बट आप कभी-कभी 10 से 15 मिनट रिलैक्स के लिए या फिर कभी कहीं आप घूमने जाएं तो ईयरफोन्स का यूज़ करते हैं और करते ही होंगे। अच्छी ये गुड हैबिट है मूड फ्रेश करने की या अच्छा मूड बनाने की, ये गुड हैबिट है। बट लाउडली सॉन्ग नहीं होना चाहिए, मतलब हेडफोन का यूज़ हमेशा करना चाहिए। <clears throat> Then जो फिफ्थ फोटो है, पांचवी फोटो, जिसमें आप देख रहे हैं कि एक पॉन्ड है, तालाब है, उसमें बफेलो को ये मैन ऐसे नाला बात का बात करा रहा है, जिससे जो पूरा पॉन्ड है, मतलब जो पूरा तालाब है, पूरा तालाब खराब हो रहा है, जिसकी वजह से हमारे तालाब में इसकी अच्छी अच्छी सॉरी <clears throat> जिसकी वजह से हमारा जो तालाब है इससे वो गंदा होगा, डैमेज होगा, इसलिए इसको, इस मैन को ऐसा नहीं करना चाहिए। ये एक बैड हैबिट है। Then मैंने आपको बताया कि आपको हेडफोन लगा के सॉन्ग सुनने वो अच्छी बात है। Then अगर आप बहुत ही लाउड हाई वॉल्यूम करेंगे तो ये एक बैड हैबिट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो एक बॉय है वो बहुत ही हाई वॉल्यूम, यहाँ पे ये जो तरंगे हैं मतलब ये हाई वाइब्रेशन है सॉन्ग के, जिसकी वजह से फोटो में हमको ऐसे मतलब फ्रीक्व सॉरी ऐसे तरंग वाइज हमको फ्रीक्वेंसी वाइज दिखाया गया है। सो that हमको लाउडली सॉन्ग नहीं सुनने चाहिए, जिससे ये सिक्स फोटो है, ये पर्यावरण जो हमारा environment है उसके लिए हार्मफुल if habit है। तो हमने सेवन अब देखें, सेवन हैबिट आप देख रहे हैं यहाँ पे एक बॉय है वो जो गार्बेज है वो डस्टबिन में डाल रहा है, जो एक बहुत ही अच्छी अच्छी हैबिट है, जिसकी वजह से हमारी पर्यावरण क्लीननेस रहती है, जिसके पर्या जिससे हमारा प्लांट जो सब होते हैं उनको कोई भी हार्मफुल इफेक्ट नहीं होती। Then आप यहाँ पे देख रहे हैं कि एक रोड है, रोड पे कचरा पड़ा हुआ है, यहाँ पे बिल्डिंग्स भी आप देख रहे हैं। सो ये एक हैबिट अच्छी हैबिट नहीं है जिसकी हमारे पर्यावरण पे नेगेटिव माने हार्मफुल इफेक्ट होता है।
Then last है, लास्ट में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फिर से हमको वाटर के बारे में समझाने में आया है। यहाँ पे हैंडपम्प पे हैंडपम्प पे पानी जाता ही जा रहा है, जो पानी फ्लोइंग होता ही जा रहा है, या ये पानी का बगाड़ है, मतलब दुरुपयोग है। सो पानी का बगाड़ करने वाली ये एक हैबिट है, ये बहुत ही अच्छी बात नहीं है। इन फोटो में हमको देखा कि जैसे ये first second third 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 से बैड हैबिट है, देन फोर्थ अच्छी हैबिट है, फाइव सिक्स ये बैड हैबिट है, देन सेवन्थ है जो बच्चा गार्बेज जो है डस्टबिन में डाल रहा है, और जो लास्ट एट एंड नाइन है वो दोनों ये ख़राब जो हमारे environment को बुरी असर, जो बुरी इफेक्ट, बुरा इफेक्ट पड़ता है इन सब हैबिट से। सो दो इन सब नाइन में से दो ही ऐसी अच्छी पिक्चर, अच्छी हैबिट्स हैं जिनकी वजह से हमारे पर environment को बहुत ही अच्छी पॉजिटिव इफेक्ट हो रही है। देन टू <clears throat> देन सेवन ऐसे हैं, सेवन ऐसी जो pictures हैं जिनकी वजह से हमारे पर्यावरण को नेगेटिव, जो environment को, सॉरी मैं बार बार environment को पर्यावरण बोल रहा हूँ, गुजराती वर्ड है वो भी पर्यावरण बोलते हैं गुजराती में, और हिंदी में हम इंग्लिश में environment बोलते हैं। सो आप कंफ्यूज मत होना। सो that हमको इन्होंने ये pictures ऑब्जर्वेशन करने को बोला, मैंने आपको समझा दिया। नाइन फोटो हैं जिनमें से दो गुड हैबिट हैं, देन सेवन है it is not have good habit for our environment, harmful effect. So अब हमको यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन दिया है, which aspect which aspect in the pictures of page number 9 are beneficial for our environment, which aspects in the pictures of page 9 harmful for environment. So that आपका क्वेश्चन है, आपको फर्स्ट क्वेश्चन है कि ऐसी कौन सी pictures हैं जिसमें जो हमारा पर्यावरण है उसको बेनिफिट होता है। मैंने आपको बताया यहाँ पे सिर्फ दो ही ऐसी pictures हैं जिनकी मदद से हमारे पर्यावरण को, हमारे environment को हेल्प मिलती है। फर्स्ट से ये जो गर्ल है वो सॉन्ग हेडफोन में सुन रही है, देन यहाँ पे बॉय है वो डस्टबिन में गार्बेज डाल रहा है। देन सेकंड क्वेश्चन है कि which aspect in the pictures of page number 9 are harmful our environment. हमारे environment के लिए हार्मफुल, नेगेटिव असर करने वाले फोटो कौन सी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्री की कटिंग, यहाँ पे धुएं वाली गाड़ी जा रही है, फटाके फटाके जला रहे हैं, देन पॉन्ड में ये बफेलो को ऐसे बाथिंग बाथिंग करा रहे हैं, हाई वॉल्यूम पे सॉन्ग सुन रहा है ये बॉय, देन गार्बेज यहाँ वहाँ फेंक रहे हैं, देन लास्ट में जो हैंडपम्प वाला है कि पानी उसमें से वाटर जा रहा है, बंद नहीं किया।
सो आपका सेकंड क्वेश्चन का आंसर ये है। और <clears throat> अब आपके Homework में आपको देना चाहूँगा कि आपका फर्स्ट क्वेश्चन है जो हमने Rahul और Amit वाली जो स्टोरी देखी उसमें से फर्स्ट क्वेश्चन आपको ये लिखना है, what should Rahul actually Do, उसका आंसर आपको लिखना है। जो 1 2 3 और फोर्थ क्वेश्चन है वो आपको लिखना है। Rahul और Amit वाली स्टोरी में फोर्थ एंड फाइव क्वेश्चन आपको ये what should Rahul actually Do वाला क्वेश्चन का आंसर लिखना है। Then second, what do you do to look after the Garden, second question जो आपको लिखना है ये है फोर्थ वाला और फिफ्थ वाले दो क्वेश्चन के आंसर लिखने हैं Rahul और Amit वाली स्टोरी में से फोर्थ और फिफ्थ क्वेश्चन के आंसर आपको लिखने हैं। Then, then जो हमने वाटर हार्वेस्टिंग के बारे में देखा, पानी का संचय करने वाली स्टोरी देखी, उसमें से आपको जो 1 2 3 और फोर्थ क्वेश्चन है उनके आंसर लिखने हैं। Which things do you actu-, <coughs> sorry, which things do you consider proper in both pic-, both the pictures, why, third question का आपको आंसर लिखना है। Then फोर्थ है list down the activities where the water is saved and waste in your surrounding. So आपको वाटर वाली स्टोरी में से थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन के आंसर लिखने हैं। एक बार मैं समझा देता हूँ। यहाँ पे Rahul एंड Amit वाली स्टोरी में आपको फोर्थ एंड फिफ्थ के क्वेश्चन के आंसर लिखने हैं। Then water वाली जो सेकंड स्टोरी है उसमें, <clears throat> उसमें थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन के आंसर आपको लिखने हैं। Then जो हमने ये पूरा देखा कि environment के जो हार्मफुल फोटो हैं वो वाले क्वेश्चन, दो क्वेश्चन ये आपको लिखने हैं। मतलब आपके टोटल क्वेश्चन हुए 6, आपके टोटल क्वेश्चन 6 हुए, दो क्वेश्चन ये, दो वाटर वाली स्टोरी में से, दो Rahul और Amit वाली स्टोरी में से। इसकी मैं पीडीएफ भी आपको जो हमारा ग्रुप है उसके जो मैं वीडियो भेजूंगा उसके नीचे ही इसकी ये पीडीएफ है वो भी सेंड कर दूंगा, इसलिए आपको कोई दिक्कत ना होगी। सो आपके 6 क्वेश्चन हो गए, दो ये, दो Rahul और Amit वाली स्टोरी एंड सेकंड जो हमने वाटर हार्वेस्टिंग वाली स्टोरी देखी। सो आपका Homework ये 6 क्वेश्चन ये, और आपकी एक एक्टिविटीज़ है कि आपके घर के आसपास अगर कोई पेड़, पेड़ हो या छोटा प्लांट हो तो आप उसको एक फो-, पानी दीजिए या फिर आप उसकी <clears throat> उसका आप मेंटेनेंस करिए। मतलब आपके घर पे अगर कोई पेड़ पौधा हो तो उसको आप पानी, पानी दें और उसको आप सोइल डालें, ये सब। और अगर आपके घर के आसपास कोई प्लांट ना हो तो एक पा-, पौधा ले आइए, उसको आप बिल्डअप कीजिए, उसको आप जो खोद के आप एक प्लांट को वहाँ पे आपके घर के आसपास उगाइए, उसकी फ़ोटो आप मुझे WhatsApp Number पे भेजिए। ठीक है चिल्ड्रंस, सो आपका Homework यही है, 6 जो क्वेश्चन थे वो, और लास्ट जो activities है आपको एक पौधा बिल्डअप करना है और उसका फ़ोटो मेरे WhatsApp Number पे भेजिए।
Activities वाला मैं एक बार और आपको समझा देता हूँ। आपको एक पौधा उगाना है आपके घर के आसपास या आपके आंगन में, और उसकी फ़ोटो मेरे WhatsApp Number पे सेंड कीजिए। या आपके घर के आसपास कोई ऐसा पेड़ हो तो उसको भी आप पानी देते हुए एक फ़ोटो खींचिए और उसकी फ़ोटो मेरे WhatsApp Number पे सेंड कीजिए। ठीक है, ये आपकी activities six question and कोई डाउट या कोई क्वेरी हो तो मेरे नंबर आपके पास होंगे ही और हमारा ग्रुप है उसमें आप एक्टिव रहिए। और डेली बेस पे सिक्स से सेवन ओ क्लॉक के बीच में आप अपना Homework सेंड कीजिए। Then कोई भी क्वेरी हो तो सब्जेक्ट टीचर से बात कीजिए। Then कोई आपको रिप्लाई या वो व्यस्त हो तो मेरा कांटेक्ट कीजिए। ठीक है children, stay home, stay safe, bye bye, thank you, take care.